बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से डेटा जो है वो इम्पोर्टेंट होता है फॉर AI. AI के बारे में हम काफ़ी कुछ जान चुके हैं और अब हम देखते हैं कि डेटा क्यों ज़रूरी है AI के लिए और कौन से बिग प्लेयर्स हैं जो डेटा को इस वक्त कंट्रोल कर रहे हैं and how they are actually building a lot of AI based apps. Start करते हैं, मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। पहली चीज़ ये है कि डेटा इंपॉर्टेंट क्यों है, मतलब क्या वजह है कि डेटा इतना इंपॉर्टेंट है AI के लिए और डेटा होता क्या है। ठीक है, स्टार्ट में मैं यहाँ पे जूम इन कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे इस तरीके से पेन के थ्रू यहाँ पे मैं लिखता जाऊंगा। Yes, everything is working fine. अच्छा, डेटा, मेरी लिखाई थोड़ी सी अगर आपको समझ ना आए तो मैं साथ साथ बोलता जाऊंगा, so you can actually understand. Data क्यों जरूरी होता है AI के लिए? AI जो है वो बेसिकली artificial intelligence का नाम है, यानी कि जो ह्यूमंस काम कर रहे हैं वो अगर कंप्यूटर काम करे उसी जहानत से या उससे ज्यादा, तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं AI। ठीक है, अब जो ह्यूमंस काम करते हैं, अगर हम पहले ये पता लगा लें जो ह्यूमंस हैं वो किस तरीके से काम करते हैं, तो हमारे पास बाकी जो है तरीकाकार वो समझ आ जाएगा हमें। ठीक है, let's see कि जो ह्यूमंस हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। ह्यूमंस काम करते हैं किसी को देख के, बाय लुकिंग एट अदर्स, ठीक है, या लर्न करके, ठीक है, या कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो बाय बर्थ आपको आती होती हैं, लेकिन कुछ स्किल्स होती हैं जो आप अपने लाइफ टाइम एक्सपीरियंस के साथ सीखते हैं। लाइफ टाइम एक्सपीरियंस के साथ, मतलब जितना कोई बंदा बुजुर्ग होता जाता है वो उनको ज्यादा दना तसव्वुर किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनके लाइफ के एक्सपीरियंसेस होते हैं। अक्सर औकात आपने अपने बड़ों को कहते हुए सुना होगा कि ऐसे तुप्पे बाल चिट्टे नहीं कर ले, मीन्स ये जो बाल हमारे सफेद हुए हैं इनके पीछे एक्सपीरियंस है। मिसाल के तौर पे जितनी उम्र किसी की ज्यादा होती है उतना उनका लाइफ का एक्सपीरियंस होता है। अब अगर मैं उम्र का एक पहलू आपको बताऊं जिसको हम एज बोलते हैं, एज क्या होती है? एज असल में आपके जिंदगी के गुजारे हुए दिन हैं, या दिन के भी कम कर लूं तो घंटे, जिसको हम आवर्स बोलते हैं, या कोई भी यूनिट ले सकते हैं, सेकंड्स भी ले सकते हैं, मिली सेकंड्स भी और लम्हात भी। ठीक है, ऐसे ही है जी एज आपकी। और आप क्या करते हैं दिन को आगे सालों में, और फिर आप आगे अपनी एज को डिफरेंट यूनिट्स में बता सकते हैं। ठीक है, अगर कोई 27 साल का है तो वो कितने सेकंड्स का होगा, you can calculate that age. ऐसे ही है, 365 दिन होते हैं एक साल के अंदर, उसको मल्टीप्लाइड बाय 24 करें वो आपके आ जाएंगे जनाब 365। 27 साल का कोई बंदा है, 365 दिन एक साल में होते हैं। ठीक है, और ये 24 घंटे होते हैं, और हर घंटे में कितने सेकंड होते हैं जनाब?
sixty and so on so forth. हो सकता है इस इक्वेशन में कुछ चेंजेस करके आपको कैलकुलेशन करनी पड़े। एट द एंड आपके पास लम्हात का डेटा आ जाता है कि ये बंदे की सत्ताईस साल के अंदर इसने इतने सेकंड्स गुजारे हैं, ठीक है। अब हम करते क्या हैं, अब आप मेरे से क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ai ka chilla के अंदर आप जो परफॉर्मेंस कर रहे हैं वो किस चीज की है, आप बेसिकली मेरे से सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, ठीक है। और फिर आप क्या करेंगे, इस लर्निंग को अप्लाई करेंगे। अप्लाई करके क्या करेंगे, आप करेंगे अर्न। और जब आप लर्निंग करते हुए अप्लाई कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपने स्टार्ट किया मेरे साथ लर्न करना यकम अगस्त 2023 को, ऐसे ही है जी। अब आप इसको अप्लाई करते हैं फॉर एग्जांपल दिसंबर, 31 दिसंबर 2023 में, और आहिस्ता आहिस्ता आप अर्निंग स्टार्ट कर देते हैं। से फॉर एग्जांपल आज से तीन साल बाद यकम अगस्त 2026 की बात करते हैं, तब तक आपका एक्सपीरियंस data science अगर आपने मेरे साथ स्टार्ट किया तो कितने साल का हो जाएगा, तीन साल का, ठीक है। इन तीन सालों में जो कुछ भी आपने सीखा, अप्लाई किया या लर्निंग के प्रोसेस या अर्निंग के प्रोसेस में आपने सीखा, वो क्या था? वो सब कुछ डेटा के फॉर्मेट में नहीं था। कैसे? अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं, हम जूम पे क्लास ले रहे हैं, तो मेरी क्या जा रही है आपको आवाज? ऑडियो, ऐसे ही है। और फिर आगे क्या जा रही है जी? वीडियो, ऐसे ही है। फिर आपके पास एक व्हाइट बोर्ड भी आ रहा है जो विजुअल्स के थ्रू आप सीख रहे हैं, ठीक है। ये तीन मेन चीजें हैं। और ऑडियो क्या है? ये बेसिकली डेटा है, लफ्जों का मजमुआ जो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। इसी तरह वीडियो क्या है? मेरी तस्वीर आपको एक्शंस या जो भी मैं यहाँ पे व्हाइट बोर्ड पे लिख रहा हूँ, विजुअल्स या वीडियो, वो भी एक डेटा है, ठीक है। ये दोनों चीजें एक डेटा है। अगर मैं यहाँ पे कोई चीज टाइप करूं like data is important for AI, अगर मैं चीज लिखता हूं और आपको समझा रहा हूं, ये it's again a data set. इसी तरीके से इंसान सीखता है डेटा से, ऐसे ही है। डेटा से एक इंसान लर्न करता है, राइट। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम डेटा से लर्न कर रहे हैं, वो कोई भी डेटा हो। इवन दो बचपन में जब आप किसी बच्चे को बोलते हैं ना, बेटा बोलो बोलो बाबा, तो वो क्या करता है, पहले पांच सात दफा वो नहीं बोलता, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो नकलें उतारने लग जाता है, आ आ ऐसे करने लग जाता है। फिर थोड़ी सी और मेहनत करें तो वो बा बोलना स्टार्ट कर देता है। फिर एंड टाइम पे उसने बाबा नहीं मामा बोलने ना होता है। So these are things that you teach to your kids, या आप अपने किसी भतीजे भांजी को सिखा रहे होते हैं, तो वो क्या करते हैं, आपके एक्शन, विजुअल्स और आपकी आवाज के डेटा के साथ सीखते हैं। और इस प्रोसेस को अक्सर औकात ज्यादा टाइम भी लगता है, अक्सर औकात कम भी लगता है। आप फिर क्या करते हैं, अक्सर औकात बच्चों को उंगली पकड़ के चलना भी सिखाते हैं, उंगली पकड़ के चलना सिखाते हैं ना आप, तो वो क्या कर रहे हैं, आप उनको बता रहे हैं कि ये पहला पाँव ऐसे रखना है, दूसरा ऐसे, तीसरा ऐसे, चौथा ऐसे। तो आहिस्ता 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 बच्चे चलना सीख जाते हैं, फिर भागना सीख जाते हैं, फिर सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसी तरीके से ड्राइविंग आप सीखते हैं, इसी तरीके से बाकी चीजें सीखते हैं। वो क्या है, वो डेटा है सारे का सारा। आपको कैसे पता है कि रेड लाइट आनी है तो हमने रुकना है? किसी ने तो बताया ना। अक्सर औकात लोगों को ट्रैफिक वार्डन ने बताया होता है चलान के थ्रू कि ये चलान है तो इस वजह से आपने आइंदा रुकना है। अक्सर औकात क्या होता है, आपको पता होता है कि यार रेड लाइट है तो ये नुकसान है अगर मैं इस पे चलूंगा, या आपने कहीं से सीखा है। क्या बाय बर्थ किसी को पता होता है कि रेड लाइट आई है तो मैंने चुप कर जाना है यहाँ पे? नहीं ना पता होता। क्यों? रीजन क्या है? You have to learn. अच्छा, लर्निंग होती है डेटा से। ये एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया, लर्निंग होती है डेटा से। और अगर ह्यूमंस लर्न कर रहे हैं डेटा से, ह्यूमंस, तो इसका मतलब ये है कि जो ह्यूमन के टास्क कोई मशीन परफॉर्म कर रही है, इसको ही AI बोलते हैं ना, डेफिनेशन जो है हमारी। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमारे पास एक मशीन को ह्यूमन के टास्क सिखाने हैं, मतलब एक ह्यूमन है, वो क्या करता है, वो कंटेंट लिखता है, इंग्लिश के अंदर एक एसे लिख रहा है माय बेस्ट फ्रेंड, ठीक है, माय बेस्ट फ्रेंड, ये एसे एक लिखा गया है। अब आप खुद सोचें कि ये वाला एसे माय बेस्ट फ्रेंड अगर ह्यूमन ने लिखा है, अगर आप AI बेस्ड एल्गोरिथम से लिखवाना चाहें तो वो किसी डेटा पे ट्रेन है तो फिर ही वो माय बेस्ट फ्रेंड का एसे लिखेगा ना। फॉर एग्जाम्पल आपको मिसाल देता हूं, आप नर्सरी के बच्चे को थोड़ी ना कहते हैं माय बेस्ट फ्रेंड पे ऐसे लिखो। यू से समबडी जो eight class, six class, seven class, जहां पे इंग्लिश सीख के पूरा आगे, वो आगे जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप एक टास्क ह्यूमन से करवा रहे हैं, वही आप AI से करवाना चाहते हैं, जो सात साल आपने यहाँ पे लगाए हैं, उस सात सालों का डेटा आपको इसको AI को भी देना पड़ेगा, ठीक है। वो डेटा क्या है, अब उस डेटा की बात करते हैं, ठीक है, जिससे मशीन लर्न करेगी, एल्गोरिथम लर्न करेंगे। वो डेटा है आपके इंग्लिश के टेंसेस, कि कहां पे इज एम आर लगाना है। ये टेंसेस हम सीख के ही ऐसे लिखना स्टार्ट करते हैं ना। फिर वो डेटा क्या है, इंग्लिश के टेंसेस के साथ साथ वर्ब, एडजेक्टिव, नाउन, जो भी इंग्लिश की बेस किस में है, ठीक है। फिर उसके बाद स्टोरी है। अक्सर औकात आपने देखा होगा कि मेरा दोस्त इतना अच्छा है, वो जब रेन हो रही होती है, बारिश हो रही होती है, तब भी स्कूल जाता है, ठीक है, और so on and so forth, there are many terms on that. तो आप पहले ट्रेन करते हैं इन सारी चीजों पे AI को, AI जब सीख जाती है फिर आप उससे लिखवाते हैं, ठीक है, देन AI कैन राइट। अब मुझे एक बात बताएं, जब AI लिखती है, जैसे बच्चों को आप नंबर देते हैं दस में से आठ।
जीरो बाई टेन। इस तरह AI को भी नंबर दिए जाते हैं अगर वो डेटा को यूज करते हुए सही तरीके से प्रोड्यूस ना करे, ठीक है। और वो जो डेटा को AI को नंबर दिए जाते हैं, फिर अगली दफा AI अच्छा परफॉर्म करती है। बचपन में आपको स्कूल में किसी टेस्ट में फेल होने के बाद याद होगा, उल्टे हाथों में जब छड़ियां पड़ती थी, वो क्या था? वो खैर आजकल के बच्चों को तो शायद नहीं पड़ती, ਸਾਡੇ ਵਾਰੀ तो बस ਲੰਮੇ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਕੁੱਟਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, मतलब काफी मार पड़ती होती थी। तो आजकल तो स्लोगन चला है ना, मार नहीं प्यार, तो ठीक है प्यार भी करो, लेकिन बच्चों को मार के बगैर पढ़ना मुश्किल हो जाता है। खैर by the way that's another topic. लेकिन वो फीडबैक जब हम चलाते थे, राइट लिखते थे और बाद में AI सीखती थी, उसको नंबर कम देते थे, वो दोबारा लिखती है, दोबारा आती फिर लिखती है। This is how AI adapts, learn and produce, ठीक है। ये हमने AI के लर्निंग, अडेप्शन और प्रोडक्शन के डिफरेंट मेथड्स देखे थे। Whole story is data is very important. Data के बारे में जानना बहुत जरूरी है if you want to know about AI. AI जो है वो डेटा के बगैर जीरो है। अगर आप AI सीखना चाहते हैं, you need to learn the nitties and gritties, यानी कि डेटा की एबीसी सीखेंगे आप, ठीक है। तो डेटा की एबीसी क्या है वो मैं आज आपको बताने लगा हूं, और किस तरीके से डेटा को हमने समझना है, किस तरीके से आगे चलना है, फिर बाकी मॉडलिंग की तरफ चलेंगे, फिर AI के एल्गोरिथम्स हम बनाएंगे। जो लोग डायरेक्टली AI को सीखना चाहते हैं ना, वो बेसिक सारी छोड़ रहे हैं। ये वैसे ही है जैसे आप एक बच्चे को डायरेक्टली बोलें चल भाई माय बेस्ट फ्रेंड पे मजमून लिख, और आप उसको बेशक तीन साल के बच्चे को या दो साल के बच्चे को आप बेशक एक साल पूरा सिखाते रहें, still he will not be ready to write my best friend. Reason क्या है? There are many other factors other than the data as well, जो एल्गोरिथम पे डिपेंड करता है, कौन सा एल्गोरिथम आप यूज कर रहे हैं, कौन सा फॉर एग्जांपल आपने सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, and how you are actually doing the things, ठीक है। अब एक टर्म बड़ी यूज होती है, डेटा इज न्यू ऑयल, और ये चीज मैंने बार बार आपको बताई है कि जिस कंट्री के पास सबसे ज्यादा डेटा होगा वो दुनिया को कंट्रोल करेगा। नहीं यकीन आता तो गूगल किसकी है, माइक्रोसॉफ्ट किसका है, ठीक है, फेसबुक किसकी है, या मेटा मैं लिख देता हूं सारा। ये सारे जिस कंट्री के हैं वो हमें कंट्रोल ही कर रहे हैं ना एक किस्म का, उनका जो दिल करता है हमें वो एड टारगेटेड देते हैं। हमारे यहाँ पे डालडा घी वालों को अगर मशहूरी देनी है, वो यूट्यूब से राब्ता कर रहा है कि आप अच्छी मशहूरी दे रहे हैं, वो हमारी जो अपनी कंपेन्स हैं पाकिस्तान के अंदर उन पे कम राब्ता कर रहे हैं। रीजन क्या है? क्योंकि इनके पास डेटा ज्यादा है, इनको पता है कि कौन सा बंदा इस घी की मशहूरी देखेगा, या कौन सा बंदा इस किस्म के चावल खाएगा, या कौन सा बंदा इस किस्म के ग्लासेस पहनेगा। They know everything about us. अब इसकी बेस पे हमने सारा काम करना है। डेटा की तरफ चलते हैं। अब मैं ज्यादा इस पे आपको उलझाऊंगा नहीं, डायरेक्टली डेटा की तरफ आते हैं। डेटा होता क्या है? हाँ जी, आप बता, आप में से कोई बता सकता है डेटा क्या है? What is data?
जी, डेटा होते हैं सेट ऑफ इंफॉर्मेशन, बिल्कुल जो मेरे पास आंसर आ रहे हैं वही मैं लिखता हूँ, सेट ऑफ इंफॉर्मेशन, ऑब्वियसली बिल्कुल ठीक बात है, कोई गलत नहीं है। दूसरी चीज, फैक्ट्स भी हो सकते हैं, इंफॉर्मेशन भी हो सकती है, फैक्ट्स भी हो सकता है। एक कह रहे हैं जो कलेक्शन या सेट ऑफ इंफॉर्मेशन, बिल्कुल वही बात आ गई। रॉ फैक्ट्स भी हो सकते हैं, डिराइव्ड भी हो सकते हैं। मैं अगर इसको बोलूं कि एनी इंफॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन, एनी इंफॉर्मेशन, या इसको मैं साथ कह देता हूं और फैक्ट्स, कोई भी इंफॉर्मेशन या फैक्ट, कोई भी का मतलब कोई भी, हमारे इर्द गिर्द जो भी चीज हम आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं, किसी भी अपनी जो, अम, इसको क्या बोलते हैं, सेंसेस से किसी भी चीज को महसूस करते हैं, दैट इज डेटा। देखने से हो, सुनने से हो, छूने से हो, कुछ भी हो, टेस्ट करने से हो, सारे के सारा डेटा है। कोई चीज खट्टी या मीठी है तो हम उसका डेटा भी बताते हैं कि ये चीज खट्टी है, ये मीठी है। मिसाल देता हूँ, टॉफी खट्टी भी होती है, मीठी भी होती है। अब आप कहेंगे सर एक खट्टी मीठी भी होती है, तो वो भी डेटा ही है, ठीक है। आप लोग, आप लोग काफी यहाँ पे हैं जो, अ, डिफरेंट किस्म की चटपटी चीजों को पसंद करते हैं, ठीक है, सो दैट्स आल्सो अ डेटा। आपको गाना सुनना पसंद है, कव्वाली सुनना पसंद है, या डिफरेंट किस्म के आर्टिस्ट पसंद है, दैट्स आल्सो अ डेटा जो ऑडियो के फॉर्म में, ठीक है। आपको किसी की कोई बुक पसंद है, वो भी डेटा है। तो किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन जो आपके सामने है, दैट इज फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन, दैट इज डेटा। लेकिन इसके साथ एक और चीज हम ऐड करते हैं, क्या? कलेक्टेड, या आप पर्पसली उसे कलेक्ट करें, और ऑब्जर्व्ड, या आप ऑब्जर्व करें, ठीक है। एक तीसरी चीज होती है और मेजर्ड। देखें कलेक्टेड क्या है कि आपके पास फॉर एग्जांपल कवालियों की एक लिस्ट पड़ी है, यू कलेक्टेड दैट। ऑब्जर्व क्या है, आपने किसी चीज को टेस्ट किया, खट्टी है मीठी है, ऑब्जर्व किया, या आपने आंखों से देख के ऑब्जर्व किया किसी का बिहेवियर, वो भी डेटा है। मेजर क्या है, आपने किसी की हाइट वेट मेजर किया है, जो पॉइंट्स के अंदर भी आपके पास आ रहा है, या ब्लड प्रेशर मेजर किया है, या देयर आर मेनी अदर थिंग्स जो आप मेजर करते हैं विद यूनिट्स, वो भी डेटा है। सो एनी इंफॉर्मेशन और फैक्ट्स कलेक्टेड, ऑब्जर्व्ड और मेजर्ड इज कॉल्ड डेटा, ठीक है। कहीं से भी इसको आप डेटा बोल सकते हैं। अब जरूरी नहीं है कि आपने इस डेफिनेशन को रटना है, लेकिन आपको पता हो कि कलेक्टेड, ऑब्जर्व और मेजर्ड या फैक्ट है, कोई इंफॉर्मेशन है, उसको हम डेटा बोलते हैं, ठीक है। और डेटा कई किस्मों का होता है। अगर टाइप्स देखी जाएं तो डेटा कई किस्मों का होता है, ठीक है। अब पहली चीज मैं आपको बताता हूं स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड डेटा। स्ट्रक्चर्ड डेटा क्या होगा? वो डेटा जो रोज एंड कॉलम्स की बेस पे आपको मिलता है, बेसिकली जो डेटा इस तरीके से आपको मिले, जो मेजर्ड हो, जो क्वांटिटीज के अंदर हो, उनको बोलते हैं स्ट्रक्चर, यानी कि ऑर्गेनाइज्ड डेटा, ठीक है। अनस्ट्रक्चर्ड क्या है? कोई वीडियो का डेटा हो गया, कोई तस्वीरों का डेटा हो गया जिसमें से आपने इंफॉर्मेशन निकालनी है, या बिल्कुल ही अनऑर्गेनाइज्ड डेटा, ठीक हो गया। स्ट्रक्चर्ड की और अनस्ट्रक्चर्ड, ये दो चीजें। फिर इसके बाद हमारे पास दो और कैटेगरी आती हैं। दो वो कौन सी कैटेगरी है हम उसको देखते हैं। एक होता है क्वालिटेटिव डेटा और एक होता है क्वांटिटेटिव। क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव डेटा में क्या फर्क है? हाँ जी, किसी को पता है इस बारे में? ऐसा डेटा जो सिर्फ क्वालिटी को बता रहा हो, कोई चीज एग्जैक्टली मेजर्ड ना हो, जिसमें सिर्फ क्वालिटी हो। मिसाल के तौर पे ये बुरी क्वालिटी की चीज है, अच्छी क्वालिटी की चीज है, या बेस्ट क्वालिटी की चीज है। तीन कैटेगरीज आ गई, पुअर, गुड और बेस्ट, ठीक है। यहां पे क्या होगा, क्वांटिटेटिव में आप उसकी क्वालिटी के लिए कोई एक मैट्रिक्स बताएंगे। वो क्या है? वो बकायदा आप एक क्वांटिटी में बताएंगे। For example this is 99% better, this is 70% good in quality, something like with the number, ठीक है, जिसमें क्वांटिटेटिव डेटा हो, क्वालिटी विद नंबर, और इसको हम बोलते हैं क्वांटिटेटिव, यानी कि क्वांटिटी बता के, नंबर बता के, ठीक है, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। इसी का एक दूसरा नाम है, इसको बोलते हैं categorical data, categorical, categorical, C A T E G O R I C A L, और इसको बोलते हैं न्यूमेरिक, सही है। क्वांटिटेटिव हो या न्यूमेरिक हो, ये दोनों सेम नाम है तकरीबन। क्वालिटेटिव है या कैटेगोरिकल है, ये थे दोनों सेम नाम है, ठीक है। अब बात की जाती है इन दोनों की फर्दर दो दो टाइप्स हैं। पहली टाइप इसकी है कैटेगोरिकल वेरिएबल की नॉमिनल, और दूसरी टाइप इसकी है ऑर्डिनल।
ठीक है, इसमें जो दो टाइप है न्यूमेरिक के अंदर, one is discrete and the other one is continuous. ये आपको यहां पे समझ आ गई ना, तो आगे data science आपके लिए बहुत आसान है। ठीक है, अब मैं आपको समझाता हूं ये कैसे काम करती हैं। सबसे पहले चलते हैं जी नॉमिनल के ऊपर। मैं यहां पे जूम इन कर लेता हूं थोड़ा सा ताकि आपको समझना आसान हो जाए। नॉमिनल क्या होता है डेटा। नॉमिनल डेटा ऐसा डेटा जिसके अंदर नेम्स होते हैं, यानी कि मेरी क्लास में सभी स्टूडेंट्स के नाम, ठीक है, नेम्स हो गए या कलर्स के नेम हो गए, समझ आई बात की, या जेंडर हो गया, मेल या फीमेल, जेंडर, कलर नेम्स, यानी कि मेल है फीमेल है, ये सारे के सारा आपके पास नॉमिनल डेटा है। ठीक है, ओके। अब नॉमिनल के अंदर आपके पास नेम ऑफ कंट्रीज भी आ जाते हैं, सूबों के नाम, किसी चीज के साथ जो भी नाम जुड़ा है, the data of that type is called nominal. जैसे नाम से जाहिर है नोमी यानी कि नेम्स, डेटा विद नेम्स। ठीक है, अब इसकी कई टाइप्स हैं दुनिया में, जिन चीजों का भी नाम आपके सामने आता है that is a nominal data. समझ आ गई बात की। हम एक डेटा सेट फॉर एग्जांपल अगर एनालाइज करते हैं कि कोविड नाइनटीन का पूरी दुनिया में किस किस कंट्री के ऊपर क्या इफेक्ट है, जो वो कंट्री वाला कॉलम होगा उसकी टाइप क्या होगी, नॉमिनल डेटा। और वो नॉमिनल डेटा आएगा कैटेगरी के अंदर, क्योंकि कैटेगरी मेजर फॉर्म है ना इसकी, कैटेगोरिकल। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं नॉमिनल। ऑर्डिनल क्या होगा, जहां पे ऑर्डर इन्वॉल्व हो जाए, ये वो जज साहब वाला नहीं है ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, जहां पे ऑर्डर इन्वॉल्व हो जाए। फॉर एग्जाम्पल आप कहते हैं फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, और आप कहते हैं for example poor, good and best. समझ आई बात की? स्केल्स इसको बोलते हैं। और ये बेसिकली जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, चारों चीजें, nominal, ordinal, discrete and continuous, इसको हम स्केल्स ऑफ मेजरमेंट भी बोलते हैं। इन सारी चीजों को हम स्केल्स ऑफ मेजरमेंट भी बोलते हैं।
ठीक है, कि आप मेजरमेंट के कौन से स्केल के अंदर बात करते हैं। बाय द वे ये चारों की बात कर रहा हूं, ठीक है। अच्छा, यहां पे आपको समझ आ गई बात की। इसको अगर हम एक और कैटेगरी में बताएं, जैसे आप सर्वे नहीं फिल करते कि आप हमारी, अ, सर्विस से कितने मुतमईन हैं, आप कहते हैं satisfied, very satisfied and excellent, something like that, या पुअरली सेटिस्फाइड, और दूसरी कैटेगरी होती है आपकी सेटिस्फाइड या वेरी सेटिस्फाइड। इस तरीके से आपके जो सर्वे वगैरह होते हैं वो ज्यादातर इस नॉमिनल, अ, सॉरी ऑर्डिनल के अंदर आते हैं। क्लास का नाम, इस तरह बाकी चीजें। अच्छा, मेल और फीमेल इसमें ऑर्डर में क्यों नहीं आए भला? क्योंकि दुनिया में मेल और फीमेल बराबर गिने जाते हैं, इवन दो इस्लाम भी हमें दोनों के बराबरी के हकूक बताता है। सो इस वजह से जिन चीजों में कोई ऑर्डर ना हो वो हमारे पास नॉमिनल होंगी। अब आप सोच रहे होंगे कि मुझे तो कलर पिंक पसंद है पहली कैटेगरी में, रेड दूसरी में, तीसरे में ब्लू। आपको पसंद होगा, लेकिन कलर्स एक दूसरे से कोई सबकत नहीं रखते, ठीक है। जो चीज आपस में सब, सबकत ना रखे एक दूसरी चीज से या प्रायोरिटी पे ना हो, वो will write that in nominal, otherwise that is ordinal. यहाँ पे समझ आ गई आपको जी? समझ आ गई? ठीक है, ओके। अब जो यहाँ पे आपका डिफरेंट क्लासेस हैं, first second third fourth fifth seventh eight nine tenth, first year second year third year fourth year, वो भी सारा आप ऑर्डिनल के अंदर रख सकते हैं, क्योंकि आपको आगे जाने के लिए पिछली को कवर करना पड़ता है, या आप पीछे होते हैं या आगे होते हैं, तो आप एक को ही चूज कर पाएंगे उसमें। By the way that was it. अब चलते हैं डिस्क्रीट डेटा में। डिस्क्रीट में क्या होता है, आपके पास सिर्फ नंबर्स आते हैं, और इसको मैं अगर और डिफाइन करूं तो इंटीजर्स। समझ आई? मिसाल के तौर पे आप कितने बहन भाई हैं, कोई बता सकता है आप कितने बहन भाई हैं? मैं यहाँ पे लिखता जाऊंगा, कोई नहीं, मर्दुमशुमारी नहीं हम कर रहे, वो गवर्नमेंट कर रही है, अल्लाह खैर करे ठीक हो वो। अच्छा, ज्यादातर चार ही हैं, ये सारे आपस में कजनों के बच्चे तो नहीं है, तीन दो एक, इस तरीके से आ रहा है। तो ये जो डेटा होगा ये आपका डिस्क्रीट नंबर है। हमारी क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं इस वक्त जी? माशाल्लाह एक बारह बहन भाई भी हैं। ऑब्वियसली जनाब आपका लगवाते हैं टूर भाई। सिक्सटी सिक्स, ठीक है, तो ये भी एक नंबर है। मेल्स कितने और फीमेल्स कितनी है, किसी को कोई अंदाजा है, कोई गिन के बता सकता है जल्दी जल्दी? देखते हैं किसकी ऑब्जर्वेशन ज्यादा तेज है। परेशान हो गए ना सारे, यही data science है।
62 में से तकरीबन मेरे ख्याल से 50 मेल्स हैं। चलें ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं, यहाँ पे जो फीमेल है यहाँ पे प्लीज वो यहाँ पे फीमेल लिखिएगा जेंडर के अंदर फौरन, मतलब एवरीवन, एक फीमेल नहीं फीमेल, सॉरी फॉर दैट। जी गिने बताएँ कितनी है, बाकी हम माइनस कर लेंगे। 2 4 6। अच्छा इरफान भाई हमने सिर्फ फीमेल का पूछा है, 10 हो गई, तो पीछे कितनी बची जनाब, कितने बचे? छप्पन एंड दस, समथिंग लाइक दिस। मैनू मेल च पाना तुसी, ओके। ओ बेशक वाल वड्डे ने लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दाढ़ी भी है साथ, ठीक है। So this is how you can work. तो ये हमारे पास इंटीजर है, यानी कि जिनकी क्वांटिटी आए नंबर में, नंबर विदाउट एनी पॉइंट्स। हम ये तो नहीं कहते चार इशारिया दस स्टूडेंट है, बेशक किसी की हाइट थोड़ी है या कोई मेरे जैसा सुक्का है, हम उसको पॉइंट्स में तो नहीं ना गिन सकते, पूरा एक नंबर ही गिनेंगे हम, ठीक है। तो हम क्या करते हैं 66, तो ये एक नंबर देते हैं, पॉइंट्स नहीं देते। इसका मतलब ये हुआ जो चीज पॉइंट्स में आएगी दैट विल गो हियर, यानी कि किसी की हाइट क्या है जी 5.5, 6.5, वेट कितना है 47.6, इस तरीके से जो नंबर आएँगे वो कॉन्टिन्यूस में आएँगे, ठीक है। तो डिस्क्रीट में आपका इंटीजर आएगा फॉर एग्जांपल, यहाँ पे आपका फ्लोट आएगा। और ऑब्वियसली अगर किसी की हाइट 5 फीट है तो फीट की बेस पे या फुट्स की बेस पे हम यहाँ पे इसे कॉन्टिन्यूस में लिखेंगे। क्यों? क्योंकि ये मेजरमेंट है, स्केल के साथ मेजर किया है, ये क्वांटिटी है, गिनी गई है, तो गिनी हुई चीजें डिस्क्रीट में आएँगी, कॉन्टिन्यूस में मेजर्ड चीजें आएँगी। ये बात समझ आ गई आपको? ये स्टैट बेसिक अक्सर औकात यूनिवर्सिटीज के अंदर पढ़ाते हैं लोग, तो वहाँ पे स्केल्स ऑफ मेजरमेंट बताते हैं, पता नहीं बताते हैं कि नहीं बताते, but this is how it works. तो हमारे पास 4 स्केल्स ऑफ मेजरमेंट हैं, आपके सामने मैंने आपको बता दिए हैं। अब now you can have an idea कि किस तरीके से आपके पास स्केल्स ऑफ मेजरमेंट जो है वो आते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आपने जल्दी जल्दी मुझे बताना है कि डिस्क्रीट के अंदर तो हम लिखते हैं नंबर वगैरह, यहाँ पे क्या आएगा कॉन्टिन्यूस के अंदर? डिस्टेंस आ गया, हाइट आ गई, ठीक है। यहाँ पे आता है क्वांटिटी, या हम नंबर बोल देते हैं, यहाँ पे आ जाता है distance, height and so on, ठीक है। यहाँ तक क्लियर होगी आपको बात। अब चलते हैं आगे।
इन चारों के अलावा भी कुछ स्पेसिफिक टाइप्स होती हैं डेटा की। एक टाइप उनमें से बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसको हम बोलते हैं टाइम सीरीज डेटा, क्योंकि एक क्वेश्चन आ रहा था तो टाइम किसमें जाएगा। टाइम सीरीज डेटा जो है, this is another topic in data science and machine learning and artificial intelligence. जैसे आप परसों का टेम्परेचर बता रहे हैं, this is time series data. परसों आठ बजे बारिश होगी नहीं होगी, this is time series data. यानी कि जब भी किसी डेटा के साथ एक टाइम का कॉलम ऐड हो जाए उसको बोलते हैं टाइम सीरीज डेटा, या कोई डेटा जो एक टाइम पे कलेक्ट किया गया हो। मैं मिसाल देता हूं, आपकी हाइट इस वक्त इस उम्र में कितनी है, तो वो होगी 27 इयर्स की एज में इतनी है, 26 में कितनी थी इतनी, so on and so forth. और उस 26 के साथ कोई ईयर तो होगा ना, 2022 हो सकता है, ठीक है, और जिस टाइम पे आप मेजर कर रहे हैं वो हो सकता है अगस्त का महीना हो, और आज जो है हमारे पास 6 अगस्त है तो 6 अगस्त को आप मेजर कर रहे हो। तो अगर हर एज के साथ आपकी हाइट के साथ अगर आप साथ में टाइम लिख रहे हैं उस वक्त का, तो इस डेटा को हम टाइम सीरीज डेटा बोलते हैं। Whenever the time is involve उसको हम टाइम सीरीज डेटा बोलते हैं। This is one of the biggest topics in data science, और इंशाल्लाह इसके ऊपर भी हम काम करने वाले हैं। The other one is spatial data. Spatial data, जिस डेटा में स्पेशियल कोऑर्डिनेट्स इन्वॉल्व हों उसको हम बोलते हैं spatial data. Specific geographical location का डेटा। कोऑर्डिनेट्स का पता है किसी को क्या होता है? जियोग्राफिकल कोऑर्डिनेट्स अगर किसी को नहीं पता जियोग्राफिकल कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, तो मैप्स जो है ना आपका लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड की बेस पे चलता है, और उसकी कुछ डिग्रीज और कुछ मिनट्स की बेस पे आपको डेटा देते हैं। फॉर एग्जांपल ये डेटा है, फॉर एग्जांपल जी फैसलाबाद के अंदर का जियोग्राफिकल लोकेशन फैसलाबाद है, ये दूसरी आ जाती है लाहौर, फिर तीसरी आ जाती है सो ऑन एंड सो फोर्थ। और अगर इस फैसलाबाद के डेटा का जियोग्राफिकल लोकेशन पूरी दी गई हो मैपिंग के थ्रू कि इतने डेटा के अंदर ये इतनी फसलें उग रही हैं या टेम्परेचर इतना रहेगा, या इसकी बेहतरीन मिसाल आपके पास फ्लड जो है पूरे पाकिस्तान में कहां से कहां होके जा रहा है, तो वो ज्योग्राफी के हवाले से जो आप बता रहे होते हैं कि ये अब इतनी एरिया में चला जाएगा या फलां गांव को बहा के ले जाएगा, नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला खैर करे बहरहाल, तो उस पोजीशन और लोकेशन की बेस पे जो आपका डेटा होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Spatial data, positional and locational data को, जहां पे लोकेशन एंड पोजीशन होती है। बहरहाल आप जरूर देखिएगा जीआईएस क्या होता है, अगर किसी को नहीं पता तो ये देखिएगा, जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम इसको बोलते हैं, ये क्या होता है, और स्पेसिफिक जीपीएस कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं। जीपीएस कोऑर्डिनेट्स को जरूर देखिएगा। सब छोड़ें, जब आप गूगल मैप पे जा रहे होते हैं वहां पे आप लोकेशन ऑन करते हैं ना, तो वो बेसिकली आपके जीपीएस कोऑर्डिनेट जा रहे होते हैं उस मैपिंग को, ठीक है। तो इसको बोलते हैं स्पेशियल डेटा। फिर मैंने आपको स्ट्रक्चर्ड एंड अनस्ट्रक्चर्ड ऊपर पढ़ा दिया। एक और डेटा की टाइप होती है which is called big data. Big data क्या है?
वो डेटा जो इतना बड़ा हो, big data जो ट्रेडिशनल मेथड के थ्रू कैलकुलेट ना किया जा सके। Traditional methods, traditional methods are unsufficient, insufficient, sorry, methods are insufficient to process this. इसको बोलते हैं big data. मिसाल के तौर पे आप जो चीज कैलकुलेटर पे नहीं करते वो आप एक्सेल पे ले जाते हैं, जो एक्सेल पे नहीं करते वो पाइथन के अंदर ले जाते हैं, जो पाइथन आसानी से ना कर पाए और उसको और भी बड़े लेवल पे लेके जाना पड़े उसको big data बोलते हैं, एक्सट्रीमली लार्ज डेटा। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं ट्रेडिशनल, सॉरी, big data. तो ये कुछ टाइप्स हैं जी डेटा की जो आपके सामने हाजिर हैं। मैं एक दफा दोबारा आपको एक दफा दिखा देता हूं ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि डेटा क्यों हमें जरूरी था, क्यों चाहिए। अब समझ आ गई है कि अगर आपने AI को सीखना है तो आपको डेटा को समझना पड़ेगा। डेटा को समझ गए तो आप, आप आगे फर्दर इजीली मूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे डेटा है जी हमारे पास, सेट ऑफ इंफॉर्मेशन और फैक्ट्स कलेक्टेड और ऑब्जर्व्ड और मेजर्ड, जो एक स्पेसिफिक लोकेशन, टाइम या डिफरेंट जगह पे हम कलेक्ट करते हैं तो उसको हम डेटा बोलते हैं। टाइप्स इसकी हैं स्ट्रक्चर्ड एंड अनस्ट्रक्चर्ड। जो ऑर्गेनाइज होता है वो स्ट्रक्चर्ड है, अनऑर्गेनाइज को अनस्ट्रक्चर्ड बोलते हैं। क्वालिटेटिव होता है, क्वांटिटेटिव होता है, जिसको हम कैटेगोरिकल या न्यूमेरिकल भी बोलते हैं। और इसमें हमारे पास होता है नॉमिनल, ऑर्डिनल। नॉमिनल में नाम होते हैं, ऑर्डिनल में ऑर्डर होता है, डिस्क्रीट में एक नंबर होता है, कॉन्टिन्यूअस में फ्लोट नंबर होता है। ठीक है, and then scales of measurement, ये सारे थे। इसमें फिर टाइम सीरीज का डेटा भी होता है, देन स्पेशल डेटा भी होता है। ठीक है, अब big data जो है ये जाहिर बात है आपके आजकल के पीसी के ऊपर इजीली इसको आप हैंडल कर सकते हैं, बट machine learning के लिए आप big data को यूज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आपको क्लाउड कंप्यूटर चाहिए होते हैं, and this is one of the biggest field जो क्लाउड कंप्यूटिंग है, ताकि आप big data को हैंडल कर सकें। फॉर एग्जाम्पल गूगल की कितनी लाइंस ऑफ कोड है जी? 2 बिलियन, जो हमने कल देखी थी गूगल की। अगर आपने गूगल का डेटा कलेक्ट करना हो तो आप क्या करेंगे? बड़े पीसीज पे जाएंगे, बड़े कंप्यूटर की तरफ जाएंगे। तो उस बड़े कंप्यूटर को वो बेशक जितना मर्जी आप एप्पल का या अपना घर वाला सिस्टम अपडेट कर लें, you still need a lot of memory, a lot of processing power जो सुपर कंप्यूटर्स के अंदर होती है और यूनिवर्सिटीज के अंदर वो अवेलेबल होते हैं, या आप क्लाउड बड़े वाला खरीद सकते हैं, then you can work on that, which is beyond the scope of our analysis, क्योंकि जाहिर बात है आप बेसिक सीखेंगे तो आपको big data पे भी काम करना आ जाएगा। कैसे? जो टेक्निक्स हम अप्लाई करेंगे वो हम big data को मद्देनजर रखते हुए अप्लाई करेंगे, ताकि डेटा जितना मर्जी बड़ा हो जाए टेक्निक्स वो ही रहें। ठीक है, अगर आप अब इस चीज को समझ जाएं कि डेटा कैसे स्ट्रक्चर्ड होता है और हम स्ट्रक्चर्ड डेटा पे कैसे काम करेंगे, then it will be easier for you. सबसे पहली चीज, आप में से कितने लोगों को पता है कि रो क्या होती हैं और कॉलम्स क्या होते हैं? कोई ऐसा है जिसको नहीं पता रोज और कॉलम्स का?
ठीक है, जिनको नहीं पता वो उनको मैं एक दफा समझा देता हूँ। इस तरीके से आपका एक्सेल की शीट के अंदर डेटा होता है जो कल मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। ये नीचे से अगर बराबर नहीं होती तो डोंट वरी अबाउट दैट, मैं इसको ना खींच के बराबर कर लूंगा, बराबर कर लूंगा। मैं बराबर पे आपको एक लतीफ़ा भी सुनाता हूँ बाद में, but before that we have to work. यहाँ पे ये हमने लाइंस लगा दी, ठीक है। अब जो हॉरिजेंटल लाइंस होती हैं इसको हम बोलते हैं रोज, जो वर्टिकल होती हैं इनको बोलते हैं कॉलम, ठीक है, रोज एंड कॉलम्स। और ये जो सारा कुछ है पाइथन के अंदर, इसको डेटा सेट भी बोल सकते हैं और डेटा फ्रेम भी इसे कहते हैं कि एक फ्रेम के अंदर कितना डेटा मौजूद है। Frame means rows and columns मिला के, ठीक है। तो ये जो है एक डेटा फ्रेम भी है। समझ आ गई बात की? यहां पे जो ऊपर वाला कॉलम का पहली रो होती है इनको हेडर्स बोला जाता है, यानी कि ये हर कॉलम का नाम यहां पे होगा। मिसाल के तौर पे मैं सभी की एज कैलकुलेट करता हूं तो इसका एज नाम हो जाएगा, नीचे यहाँ पे इनकी एज आ जाएगी। यहाँ पे अगर मैं नेम लिखता हूं तो यहाँ पे नेम इसका हेडर होगा, नीचे सभी के नाम आ जाएंगे रो वाइज, ठीक है। तो इस तरीके से column, rows, headers, data frame. Data frame भी आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। अब आपने एक और काम करना है, आपने कुछ मैं टर्म्स यहाँ पे लिखता हूं, आपने वो देखनी है कि वो क्या-क्या होती हैं। पहली, पहली टर्म है जी रोज। ऑब्वियसली आपने इसकी डेफिनेशन देख ली, मैंने बता दिया, दैट्स फाइन। इंस्टेंस क्या होता है, ऑब्जर्वेशन क्या होता है, ठीक है। क्योंकि हमने बोला था कि डेटा कलेक्ट किया जाता है किसी एक स्पेसिफिक इंस्टेंस पे या डेटा ऑब्जर्व किया जाता है। इसका मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूं। रोज का नाम ही ऑब्जर्वेशन या, या आप इसको इंस्टेंसेस भी बोल सकते हैं, ठीक है। रोज को इंस्टेंसेस भी बोलते हैं, ऑब्जर्वेशंस भी बोलते हैं, ठीक है। कॉलम, कॉलम को आप एट्रीब्यूट भी बोल देते हैं। अगर ज्यादा आपने डेटा साइंटिफिकली बोलना है तो इसको एट्रीब्यूट भी बोला जाता है। एट्रीब्यूट की समझ है क्या होता है? एट्रीब्यूट होता है कोई एक स्पेसिफिक चीज जो आपने मेजर की है। फॉर एग्जांपल एज आपने मेजर की है तो एज आपका एक एट्रीब्यूट है, नीचे उसका एज का डेटा आ जाएगा। इसी तरह कॉलम्स के और रोज के और कौन-कौन से नेम्स हैं आपने वो देखने हैं, ठीक है। data science में कॉलम और रोज को किन-किन नामों से पुकारा जाता है विद देयर डेफिनेशन। अगर आप ये अच्छे तरीके से समझ जाएंगे then it would be easier for you guys to learn कि हम किस तरीके से इसको डील करते हैं। ठीक हो गया, यहां तक क्लियर होगी बात?
होपफुली अब आपको समझ आ गई होगी कि डेटा क्यों जरूरी है artificial intelligence को सीखने के लिए। अगर डेटा नहीं होता तो क्या हम ह्यूमन काम कर सकते? नहीं कर सकते। एक बंदे को जंगल में छोड़ दें, जैसे टार्जन है, वो अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारना स्टार्ट कर देता है। वो कैसे? वो ऑब्जर्व करता है दूसरे जानवरों को और उसके उनके तरीके से रहना स्टार्ट कर देता है। बाय द वे इस पे पूरी की पूरी मूवी भी है। ऑन दी अदर साइड अगर आप देखें कि डेटा अगर है तो आप उस डेटा से एल्गोरिथम्स बनाते हैं, पैटर्न्स लर्न करते हैं और उस पैटर्न्स की बेस पे आप आगे चलते हैं। अब डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग क्या होती है इसके ऊपर हम बात करते हैं नाउ इन अ मिनट।